नमस्कार, आप देख रहे हैं Mahuakhabar और मैं हूं आपके साथ मोहिता मलिक। आइए शुरुआत करते हैं इंटरनेशनल टॉप 20 बुलेटिन की, जिसमें हम आपको देश और दुनिया की तमाम 20 बड़ी खबरें दिखाएंगे। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति donald trump ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बातचीत की है और ukraine में युद्ध समाप्त करने की के साथ ही अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर भी उन्होंने चर्चा की है। रविवार को एक मीडिया रिपोर्ट से ये जानकारी दी गई है और हाल ही में राष्ट्रपति चुनाव जीतने के बाद ट्रंप ने 70 से ज्यादा विश्व नेताओं से बातचीत की है। इसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू भी शामिल हैं। तो वहीं एक अमेरिकी महिला ने स्तन दूध दान करके एक नया विश्व रिकॉर्ड स्थापित कर दिया है। Guinness book of world record के मुताबिक टेक्सास की 36 वर्षीय एलिस ओगलेट्री ने अब तक का सबसे ज्यादा व्यक्तिगत स्तन दूध का दान किया है। उन्होंने 2645.58 लीटर दूध दान किया है, जो किसी भी महिला द्वारा दान किया गया ये अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा है। और एलिस ने इससे पहले 2014 में भी विश्व रिकॉर्ड बनाया था, जब उन्होंने एक हजार पाँच सौ उनहत्तर दशमलव सात नौ लीटर दूध दान किया था। ये मिल्क बैंक समय से पहले जन्म लेने वाले बच्चों के लिए स्तन दूध इकट्ठा करता है, जिससे उन्हें जरूरी पोषण मिल सके। वहीं नवनिर्वाचित राष्ट्रपति donald trump ने रविवार देर रात घोषणा की है कि उनके पहले कार्यकाल में इमिग्रेशन एंड कस्टम्स एनफोर्समेंट के पूर्व कार्यवाहक प्रमुख टॉम ह्यूमन उनके दूसरे प्रशासन के दौरान अमेरिकी सीमाओं के प्रभावी, प्रभारी होंगे। और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति के राष्ट्रपति ने चुनाव अभियान के दौरान संकेत दिया था कि अगर वो दोबारा चुने जाएंगे तो ह्यूमन को चुनेंगे, जिसकी पहले ट्रंप प्रशासन के दौरान विवादास्पद पारिवारिक अलगाव नीति में भूमिका रही थी।
Yes, I signed that memo.
So you are the author of the family separation policy.
I am not the author of this memo.
You're not the author, but you signed the memo.
Yes, a zero, a zero tolerance memo.
So, so you provided the official recommendation to Secretary Nielsen on family for the United States to pursue family separation.
I gave Secretary Nielsen numerous recommendations on how to secure the border and save lives.
But it says here that you re- you gave her numerous options, but the recommendation was option three, family separation.
But what I'm saying, this is not the only paper where we've given the Secretary numerous options to secure the border and save lives.
And so the recommendation of the many that you recommended, you recommended family separation,
I recommend a zero tolerance.
which includes family separation.
The same as is when every U.S. citizen parent gets arrested when they're with a child.
Zero tolerance was interpreted as the policy that separated children.
For DUI and I have a young child in the car, I'm going to be separated. When I was a police officer in New York and I arrested a father for domestic violence, I separated that father from his family.
Mr. Homan, with all due respect, legal asylees are not charged with any crime.
When you're in the country illegally, it's violation of 8 United States Code 1325.
Seeking asylum is legal.
If you want to seek asylum, you go through the port of entry, do it the legal way. The Attorney General of the United States has made that clear.
Okay.
की सीमा के समीप एक आतंकवादी हमले में पाँच ईरानी सुरक्षाकर्मियों की मौत हो गई। एक सरकारी समाचार एजेंसी ने रविवार को ये जानकारी दी है और खबर है कि खबर में कहा गया है कि मृतक सुरक्षाकर्मी अर्धसैनिक रेवोल्यूशनरी गार्ड के स्वयंसेवी बासिज बल के जातीय बलूच सदस्य थे और उनकी सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत के सरवान शहर में मौत हुई है। तो वहीं अमेरिका के अलबामा से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ रविवार को स्टेगी विश्वविद्यालय में जमकर फायरिंग हुई है और इस गोलीबारी में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। वहीं गोलीबारी में हुए अफरा तफरी में 16 अन्य लोग घायल हो गए हैं। जानकारी के अनुसार गोलीबारी का शिकार मृतक 18 साल का युवक विश्वविद्यालय का छात्र नहीं था, लेकिन हादसे में घायल हुए एक लोग, कुछ लोग विश्वविद्यालय के छात्र बताए जा रहे हैं। तो वहीं यूक्रेन ने 2022 में युद्ध शुरू होने के बाद से मॉस्को पर अपना सबसे बड़ा ड्रोन हमला किया है और रविवार को कम से कम 34 ड्रोन से रूसी राजधानी को निशाना बनाया गया है। इस हमले ने रूस की राजधानी में अफरा तफरी मचा दी है और इसके बाद इस कारण से मॉस्को के तीन हवाई अड्डे को स्थायी रूप से बंद करना पड़ा है और कम से कम पाँच लोगों घायल हो गए हैं। तो वहीं नेपाल के कालीकोट ज़िले में बीते दिन एक सड़क हादसे में कम से कम छह लोगों की मौत हो गई है और तेरह अन्य लोग घायल हो गए हैं। पुलिस ने ये जानकारी दी है। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया है कि ये दुर्घटना करीब ढाई बजे दारू कापरे के पास है, हुई है और जब पट्टाला ग्रामीण नगर निकाय के खिन क्षेत्र से थिरपू की ओर जा रहे थे और उसी दौरान एक जीप ने अन्य वाहन से अचानक से टक्कर मार दी। तो वहीं लंदन के सिडनहैम इलाके में आज बीते दिन हुई गोलाबारी में एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि दो अन्य लोग घायल बताए जा रहे हैं। पुलिस के मुताबिक घटना की सूचना सुबह लगभग दस बजकर दस मिनट पर वेल्स पार्क रोड से मिली है और पुलिस और एंबुलेंस सेवाओं ने मौके पर पहुंचकर घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुंचाया। पुलिस ने बताया कि घटनास्थल पर एक व्यक्ति की मौत हो गई है और किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। साथ ही पुलिस बंदूकधारियों की तलाश में भी जुटी है।
तो वहीं अमेरिकी बाजारों के बारे में चेतावनी देते हुए निवेश गुरु जिम रोगर्स ने भारत में निवेश के बारे में अपनी भविष्यवाणी की है। रोगर्स जो अपनी विशेषज्ञता और रणनीतिक अंतर्दृष्टि के रूप में व्यापक रूप से वो पहचाने जाते हैं और उन्होंने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की अमेरिकन फर्स्ट नीति के बारे में चिंता जताई है। तो वहीं विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा है कि हमने चटगांव में हिंदू समुदाय पर हाल के हमलों को देखा है और सोशल मीडिया पर हिंदू धार्मिक संगठनों को निशाना बनाने वाली भड़काऊ पोस्ट के बाद उनकी संपत्तियों और व्यापारिक प्रतिष्ठानों को लूट लिया गया है। ये समझा जाता है कि वामपंथी तत्व इसके पीछे है और ऐसे पोस्ट और इन अवैध आपराधिक गतिविधियों से समुदाय के भीतर और तनाव पैदा होना तय है।
See, we have observed that uh, there have been recent attacks on Hindu community in Chittagong. Uh, their properties have been looted, uh, their business establishments have been looted, uh, and these happened following incendiary posts by on social media targeting Hindu religious organizations. Uh, it is understood that there are extremist elements who are behind such posts and such uh, illegal act, uh, criminal activities. Uh, this is bound to create further tensions in the community. Uh, we yet again urge the government of Bangladesh to take strong measures to, uh, to ensure the safety of Hindus and to take action against extremist elements.
Shankar ने भारत रूस बिजनेस फोरम को संबोधित करते हुए कहा है कि ये सभी मुद्दे जो मैंने सूचीबद्ध किए हैं वो उस कार्य की अभिव्यक्ति है जो हमारे नेताओं ने वार्षिक शिखर सम्मेलन के दौरान भारत और रूस के बीच एक व्यापक आर्थिक साझेदारी विकसित करने के लिए दिया है। वास्तव में उन्होंने हम पर 2030 तक आर्थिक सहयोग का एक कार्यक्रम विकसित करने का भी आरोप लगाया है, जिस पर वर्तमान में काम चल रहा है।
Between us. Now, all of these issues, the 10 that I listed, they're all expressions of the task that our leaders have given during the annual summit to develop a comprehensive economic partnership between India and Russia. In fact, they have also charged us with developing a program of economic cooperation till 2030, on which work is currently underway. So, ladies and gentlemen, I am sure you will agree that the business community of both countries should take note and appreciate the strong direction given by the governments to take forward our trade and investment ties. It is natural That there would be concerns, concerns such as banking and payment related issues, concerns like logistical challenges, including shipping, insurance and reinsurance.
तो वहीं भारतीय अमेरिकी राजनेता और नवनिर्वाचित राष्ट्रपति के करीबी विश्वास पात्र विवेक रामास्वामी ने कहा है कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की जीत राष्ट्रीय आत्मविश्वास को नवीनीकृत करेगी और उन्होंने उम्मीद जताई कि उनकी वापसी अमेरिका की वापसी का प्रतीक होगी।
I think our inner animal spirit as a country, it has been domesticated, it has been tamed, it has been whipped into submission by this new culture that celebrates victimhood and penalizes excellence. And I, I used to say this to the left, but I think it's actually true in so many other ways right now. Celebrates victimhood and penalizes excellence. And that inner animal spirit has leapt oceans to lift up places like China and Taiwan, while their culture of Maoist victimhood has come all the way here to hold us back. And when we rallied behind the cry to make America great again, I don't think actually we.
तो वहीं यूक्रेन के शीर्ष सैन्य कमांडर सरस्काई ने कहा है कि ऐसी खबरें थी कि उत्तर कोरिया सैनिक रूसी सेना के साथ युद्ध की तैयारी कर रहे हैं और हमारे पास उत्तर कोरिया सैनिकों की रूसी सेनाओं के साथ युद्ध अभियानों में भाग लेने की तैयारी की कोई रिपोर्ट है। सरस्काई ने अमेरिकी यूरोपीय कमान के प्रमुख वरिष्ठ अमेरिकी जनरल क्रिस्ट ओपर कैवोली के साथ अपनी बातचीत के बारे में फेसबुक पर लिखा है। तो वहीं फिलिस्तीनी चिकित्सा अधिकारी ने बताया कि शनिवार को गाजा में दो अलग-अलग इजरायली हमलों में महिलाओं और बच्चों सहित कई कम से कम तेरह लोगों की मौत हो गई है, जबकि इजरायल ने युद्ध के त्रस्त उत्तरी गाजा में इन हफ्तों में पहली बार सहायता पहुंचाने की भी घोषणा की है। और गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि हम आ, कि एक हमला गाजा शहर के पूर्वी तुफाह पड़ोस में एक स्कूल में आश्रय स्थल पर हुआ है, जिसमें कम से कम छह लोग मारे गए हैं। और मंत्रालय ने कहा है कि मृतकों में दो स्थानीय पत्रकार और एक गर्भवती महिला, साथ ही एक बच्चा भी शामिल है। इजरायली सेना ने कहा है कि हमले में फिलिस्तीनी इस्लामिक जिहाद आतंकवादी समूह से संबंधित एक आतंकवादी को निशाना बनाया गया है, लेकिन कोई सबूत या आगे की जानकारी इसके साथ नहीं दी गई है। तो वहीं डोनाल्ड ट्रंप ने घोषणा की है कि उनकी उद्घाटन समिति की अध्यक्षता फ्लोरिडा के real estate investor Steven Witkoff and Georgia के फॉर्मर सेनेटर केली करेंगे, जिन्होंने उन्हें लंबे समय से दोस्त और समर्थक कहा है। साथ ही ट्रंप ने एक समाचार में कहा है कि ये मेरे प्रशासन की शुरुआत होगी जो अमेरिका को फिर से महान बनाने के साहसी वादों को पूरा करेगा।
तो वहीं ह्यूमनॉइड रोबोट की पहली पेंटिंग को न्यूयॉर्क में 1.8 मिलियन डॉलर की भारी कीमत पर बेचा गया है और ये पेंटिंग 2.2 मीटर की थी, जिसका शीर्ष AI god portrait of Alan Turing था, जिसे दुनिया के पहले ultra realistic robot artist AI डा के नाम से जाना जाता है। और पोर्टल ने एक वन ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर और वन एटी थाउजेंड डॉलर के बीच की प्री सेल उम्मीदों को तोड़ दिया है, जिसके बाद से ये, अ, सोथबी में नीलामी के लिए रखा गया है और जिसमें पुष्टि की गई है कि इस काम पर 27 बिलियन डॉलर लगाया गया है। तो वहीं कनाडा ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा गाइडलाइंस में कड़े बदलाव किए हैं, जिससे भारतीयों को बड़ा झटका लगा है। अब भारतीयों को 10 साल का विजिटर वीजा नहीं मिलेगा और इसके बजाय भारतीय नागरिकों के विजिटर वीजा की अवधि को भी घटाकर एक महीने तक सीमित कर दिया गया है। इसके अलावा विजिटर वीजा को सीधे वर्क वीजा में बदलने का भी प्रावधान किया गया है। ये कदम कनाडा सरकार द्वारा वीजा सिस्टम में कड़े प्रावधान लागू करने के उद्देश्य से लिया गया है, जिससे लंबी अवधि के वीजा की सुविधा भारतीय नागरिकों के लिए समाप्त हो जाएगी। ये बदलाव उन भारतीयों के लिए विशेष रूप से कठिन साबित हो सकता है जो लंबे समय के लिए कनाडा में रहकर अपने परिवार और दोस्तों से मिलने या अन्य कामकाज के लिए जाना चाहते थे। तो वहीं हेती में लोकतांत्रिक व्यवस्था को फिर से स्थापित करने के लिए बनाई गई एक संक्रमणकालीन परिषद ने रविवार को अंतरिम प्रधानमंत्री गैरी कोनिले को बर्खास्त करने और उनकी जगह एलेक्स डिडिर को नियुक्त करने के लिए एक आदेश पर हस्ताक्षर किए, जो एक व्यवसायी है और उन्हें पहले इस पद के लिए विचार किया गया था। और साथ ही एक सरकारी स्रोत द्वारा द एसोसिएट प्रेस को अब जानकारी दी गई थी कि ये हेती के लिए पहले से ही कठिन लोकतांत्रिक संक्रमण प्रक्रिया में और भी उथल-पुथल का संकेत देता है, जिसने कैरिबियाई राष्ट्र में गैंग हिंसा के बढ़ते स्तर के कारण बड़े पैमाने पर वर्षों से लोकतांत्रिक चुनाव नहीं कराए हैं। तो वहीं स्वीडिश उप प्रधानमंत्री अब्बा बुश ने हाल ही में मुसलमानों को स्वीडिश समाज में शामिल करने और अप्रवासियों द्वारा अपनाई जाने वाली शरिया प्रथाओं पर अपनी टिप्पणी से देश भर में बहस छेड़ दी है। और बुश ने अपनी विवादास्पद टिप्पणी में कहा है कि स्वीडिश, स्वीडन में शरिया कानून के लिए कोई जगह नहीं है और इस्लाम को स्वीडिश मूल्यों के अनुकूल होना चाहिए। और बुश ने यह भी कहा कि राजनीतिक कार्यक्रमों में, अ, इस्लाम को स्वीडिश मूल्यों के अनुकूल होना चाहिए, जो मुस्लिम एकीकृत नहीं होते और उन्हें देश छोड़ने, छोड़ देना चाहिए। साथ ही उन्होंने ऑलन किलिंग सिर कमल करना महिलाओं को पत्थर मारना और शरिया कानून के लिए स्वीडन में कोई जगह नहीं बताई। तो वहीं पेरिस पुलिस ने कहा है कि एम्स्टर्डम में इजरायली प्रशंसकों के खिलाफ हिंसा के एक सप्ताह बाद स्टेडियम के अंदर और आसपास साथ ही सार्वजनिक परिवहन पर सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए फ्रांस इजराइल फुटबॉल मैच के लिए 4000 से 4000 अधिकारी और 1600 स्टेडियम कर्मचारी तैनात किए जाएँगे। और एलिसी प्रेसिडेंशियल पैलेस ने कहा है कि फ्रांस और इजराइल गुरुवार यानी कि 14 नवंबर 2024 को यूईएफए नेशंस लीग मैच में खेल रहे हैं, जिसमें फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो भी शामिल होंगे। फिलहाल के लिए international टॉप 20 बुलेटिन में आज के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Mahua Khabar और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।